रविवार को भारत बनाम पाकिस्तान हाई वोल्टेज मुकाबला शुरुआत से ही लो वोल्टेज रहा, क्योंकि ये मैच में पाकिस्तान ने एक बार भी बढ़त नहीं बनाई और इंडिया ने पाकिस्तान को उनासी रनों की करारी शिकस्त देकर सेमीफाइनल्स की दौड़ में अपना नाम लगभग पक्का कर लिया है। सरफराज की कप्तानी से नाराज खिलाड़ियों और दर्शकों ने पूरी टीम की आलोचना करने में कोई कसर नहीं छोड़ी, लेकिन इसी बीच एक नई बात सामने निकल कर आई है। पाकिस्तानी ड्रेसिंग रूम में मतभेद की खबरें आ रही हैं। पाकिस्तानी मीडिया की खबर के मुताबिक मैच के बाद भारत से करारी पटखनी खाने के बाद पाकिस्तानी टीम के कप्तान ने इमाद वसीम और इमामुल हक पर सरफराज के खिलाफ होकर अलग से गुटबाजी करने का आरोप लगाया है, जिससे टीम का माहौल खराब हो रहा है। और भारत से हारने की वजह भी यही है कि टीम में यूनिटी की कमी है। यही नहीं, भारत से एक तरफा मुकाबला हारने के बाद पाकिस्तान के पूर्व कप्तान वसीम अकरम ने भी टीम को आड़े हाथ लिया है। वसीम अकरम ने कहा कि हार जीत खेल का हिस्सा है, मगर ऐसे बेइज्जती से हारना सही नहीं है। टीम का सिलेक्शन ही अच्छा नहीं हुआ था और वर्ल्ड कप शुरू होने से पहले ही टीम के लिए कोई स्ट्रेटेजी नहीं थी। वजीर आजम इमरान खान के कहने के बावजूद भी सरफराज ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी की और अपनी गलत फैसले पर अड़े रहे, जबकि पूर्व टेस्ट खिलाड़ी बासित अली ने सरफराज को जमकर लताड़ा। उन्होंने कहा कि कोहली शातिर कप्तान है, कोहली दिमाग से खेलते हैं। कोहली ने कहा कि हम पहले गेंदबाजी लेते और हम उसके जाल में फंस गए। यही नहीं, पूर्व तेज गेंदबाज सिकंदर बख्त ने भी पीसीबी से गुहार लगाई है कि अच्छा परफॉर्म ना करने पर प्लेयर्स पर अनुबंध लगाया जाए और मैच फीस भी काटी जाए। खैर, इंडिया ने पाकिस्तान को वर्ल्ड कप में सातवीं बार हराकर सात जीरो से बढ़त बनाई है और पॉइंट्स टेबल में अब इंडिया तीसरे नंबर पर है। इंडिया का अगला मुकाबला 22 जून को अफगानिस्तान के साथ है और इंडिया इस मुकाबले को जीतकर पॉइंट्स टेबल में बढ़त फिर से बनाएगी, जो हम सबको उम्मीद है। मेरा नाम है जिब्रान और आप देख रहे हैं news grill. स्पोर्ट्स से जुड़ी और खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।